संसद में जारी शीतकालीन सत्र में गतिरोध को खत्म करने के लिए लोकसभा अध्यक्ष ने विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के नेताओं के साथ बैठक की। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने भविष्य की चुनौतियों से निपटने के लिए युवाओं को शिक्षा और कौशल से सशक्त बनाने की आवश्यकता पर बल दिया। एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के तहत असम और नागालैंड की स्थापना दिवस पर रायपुर स्थित राजभवन में रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन। और जल और पर्यावरण संरक्षण के लिए कोरिया जिले में नारी शक्ति से जल शक्ति अभियान की पहल की गई। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ लीना साहू। अब समाचार विस्तार से। संसद में जारी शीतकालीन सत्र में गतिरोध को खत्म करने के प्रयास के तहत लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने आज दोपहर बाद संसद भवन में विभिन्न राजनीतिक पार्टियों के नेताओं के साथ बैठक की। इस बैठक के दौरान श्री बिरला ने सदन की कार्यवाही निर्बाध चलने देने का अनुरोध सभी सदस्यों से किया। बैठक में नेताओं ने लोकसभा की निर्बाध कार्यवाही सुनिश्चित करने पर सहमति जताई। संसद भवन के बाहर संवाददाताओं से बातचीत में संसदीय कार्य मंत्री किरेन रिजिजू ने कहा कि बैठक में उपस्थित नेताओं ने संसद के दोनों सदनों की निर्बाध कार्यवाही में सहयोग देने का आश्वासन दिया। उन्होंने फिर संसद की कार्यवाही निर्बाध रूप से चलने देने के लिए विपक्षी सांसदों और नेताओं से आग्रह किया।
जितना भी अपोजिशन पार्टी के सांसद है, जितना भी अपोजिशन पार्टी के लीडर्स है, सबसे अनुरोध है कि जो आज एग्रीमेंट हुए हैं और पार्लियामेंट चलने के लिए तैयार हुए हैं, हम सब मिलकर के पार्लियामेंट को अच्छा से चलाएँ। देश सुनना चाहता है, देखना चाहता है कि हमारा सांसद कैसे काम करते हैं। इसलिए कल से सुचारू रूप से पार्लियामेंट चलेगा, ऐसा एग्री हुआ है और ऐसा ही चलेगा, मुझे पूरा उम्मीद है। और सबसे अपील है कि हम जो रिमेनिंग हमारा शीतकालीन सत्र का जो समय हमारे पास है, हम अच्छी तरह से उपयोग करें।
उन्होंने कहा कि इस महीने की 13 और 14 तारीख को संविधान के मुद्दे पर एक विशेष चर्चा लोकसभा में होगी। वहीं राज्यसभा में यह चर्चा 16 और 17 दिसंबर को होगी।
ऑल पार्टी फ्लोर लीडर्स के साथ में मीटिंग हुई और कुछ दिनों से पार्लियामेंट में जो गतिरोध बना हुआ है उसको सबने चिंता व्यक्त किया है। हमने भी कहा है कि भारत के संसद में सब लोग चुने हुए जितने भी प्रतिनिधि हैं अपना बात रखने के लिए आते हैं और पार्लियामेंट इतना दिन तक नहीं चलना और जनता का पैसा नुकसान करना ये ठीक नहीं है। सबने ये बात माना है और विपक्ष के ओर से भी कई डिमांड रखे हैं और जो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में संविधान पे चर्चा होने का प्रस्ताव था उसको सरकार ने मंजूरी दिया है। हम लोग तेरह और चौदह फ्राइडे सैटरडे को संविधान पे चर्चा होगी।
इस बैठक में कांग्रेस के गौरव गोगोई, तृणमूल कांग्रेस के कल्याण बनर्जी, तेलुगु देशम पार्टी के लवु श्रीकृष्ण देवरायलू और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के सुप्रिया सुले सहित अन्य राजनीतिक दलों के सांसद शामिल हुए। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने भविष्य की चुनौतियों से निपटने के लिए युवाओं को शिक्षा और कौशल से सशक्त बनाने की आवश्यकता पर बल दिया है। नई दिल्ली में आज उनतीसवें सीआईआई भागीदारी शिखर सम्मेलन 2024 को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि भारत को एक ऐसे देश के रूप में गौरव हासिल है जो अपनी संस्कृति और परंपराओं को बनाए रखते हुए आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि समावेशी विकास के लिए नवाचार और निवेश जरूरी है।
Young India is marching rapidly forward with an empowered young population ready to go in with high aspirations, high goals, a commitment for a good future for their families. I'm sure the same is the story across the world. We have to empower our people, empower our youth to grapple with the challenges of tomorrow. And that empowerment will come from education, that empowerment will come from skilling, that empowerment will lead to ease of doing business, will lead to ease of living. Two areas which we in India hold very important for our future.
इस शिखर सम्मेलन में दक्षिण अफ्रीका, कतर, बहरीन और भूटान सहित कई देशों के मंत्री शामिल हुए। नौसेना प्रमुख एडमिरल दिनेश त्रिपाठी ने कहा है कि आगामी 10 वर्षों में भारतीय नौसेना में छियानवे हजार और पनडुब्बियां शामिल की जाएँगी। उन्होंने कहा कि अगले वर्ष तक हर महीने एक जहाज शामिल किया जाएगा। एडमिरल दिनेश त्रिपाठी ने आज नई दिल्ली में बताया कि बासठ हजार और एक पनडुब्बी निर्माणाधीन है।
96 ships and submarines which are likely to be inducted in the next 10 years. As far as the uh, uh, nuclear submarines are concerned, uh, of the SSBNs, uh, the first one has had a number of uh, deterrence patrols. Uh, second one is just got commissioned. It is carrying out uh, trials, which included this uh, missile firing.
उन्होंने बताया कि इस महीने की चार तारीख को ओडिशा के पुरी में नौसेना दिवस मनाया जाएगा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू इस कार्यक्रम की मुख्य अतिथि होंगी। पाकिस्तानी नौसेना की बढ़ती समुद्री क्षमताओं पर नौसेना प्रमुख ने कहा कि वह चीन के सहयोग से कई युद्धपोत और पनडुब्बियां बना रही हैं। यह दर्शाता है कि चीन पाकिस्तान की नौसेना को मजबूत बनाने में दिलचस्पी रखता है। उन्होंने कहा कि भारत पड़ोसियों द्वारा उत्पन्न सभी खतरों से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है। एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यक्रम के तहत असम और नागालैंड राज्यों के स्थापना दिवस के अवसर पर रायपुर स्थित राजभवन में आज रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। इस मौके पर राज्यपाल रमेन डेका ने कहा कि हमारा देश विभिन्न संस्कृतियों, भाषाओं और परंपराओं का संगम है। विविधता में एकता की भावना को बढ़ावा देने के लिए सभी राज्य एक दूसरे का स्थापना दिवस मनाते हैं। राजभवन के दरबार हॉल में आयोजित कार्यक्रम में राज्यपाल ने असम और नागालैंड के निवासियों को शुभकामनाएँ दी। उन्होंने असम और नागालैंड राज्य की विशेषताओं को रेखांकित किया। राज्यपाल ने कहा कि असम और छत्तीसगढ़ की संस्कृति, अर्थव्यवस्था मिलती जुलती है और इन राज्यों की संस्कृति रामायण काल की है। श्री डेका ने कहा कि नागालैंड भी एक खूबसूरत राज्य है। जीवंत रंगों और बहादुरी की कहानियाँ इस राज्य में भरी पड़ी हैं। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में रानी गैंडुल सहित असंख्य स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने अपना योगदान दिया। इस अवसर पर दोनों राज्यों के लोक नृत्यों की रंगारंग प्रस्तुति, विभिन्न विश्वविद्यालयों के छात्र छात्राओं तथा वनवासी आश्रम की छात्राओं ने प्रस्तुति दी। दोनों राज्य के प्रतिनिधियों को राज्यपाल ने राजकीय गमछा पहनाकर और स्मृति चिन्ह भेंट कर सम्मानित किया। उन्होंने भी राज्यपाल को स्मृति चिन्ह भेंट किया। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कहा है कि प्रदेश में सुशासन स्थापित करने के लक्ष्य को हासिल करने में युवा पीढ़ी की महत्वपूर्ण भूमिका है। मुख्यमंत्री ने यह बात लोक सेवा आयोग की सिविल परीक्षा 2023 की प्रावीण्य सूची में सफल हुए अभ्यर्थियों से रायपुर में कही। उन्होंने सभी चयनित अभ्यर्थियों को उनके परिजनों को सफलता के लिए शुभकामनाएँ दी। मुख्यमंत्री ने कहा कि सफल उम्मीदवारों ने अपनी मेहनत, संकल्प और समर्पण से यह उपलब्धि हासिल की है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार ने छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग की प्रतिष्ठित परीक्षा को पूरी पारदर्शिता के साथ आयोजित करने का निर्णय लिया है और परीक्षा परिणामों में यह साफ नजर आ रहा है। यह दिन आम लोगों के लिए खास बन गया है और मेहनत करने वालों की जीत हुई है। मुख्यमंत्री श्री साय ने अभ्यर्थियों से परीक्षा के दौरान आने वाली चुनौतियों को और उनके अनुभवों के बारे में भी जाना। इस दौरान मुख्यमंत्री ने सिविल सेवा परीक्षा के सभी टॉपर्स को स्वामी विवेकानंद, भारत रत्न स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जीवन पर आधारित पुस्तकें और प्रशस्ति पत्र भेंट किए।
राज्य की विष्णुदेव साय सरकार 13 दिसंबर को अपने कार्यकाल का एक वर्ष पूरा कर लेगी। इस परिप्रेक्ष्य में पत्रकारों से बात करते हुए उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने कहा कि एक साल के दौरान राज्य सरकार ने ऐतिहासिक काम किया है और यह साल उपलब्धियों से भरा रहा।
सालों में विष्णुदेव साय जी के नेतृत्व में जो काम हुआ है, मोदी की एक एक गारंटी पूरा करने की दिशा में जो कदम उठाए गए हैं, वो बताता है कि ये एक साल उपलब्धियों से भरा रहा है।
उप मुख्यमंत्री ने राज्य सरकार द्वारा किए गए कार्यों का उल्लेख करते हुए कहा कि सभी वायदे पूरे किए गए हैं।
लाख माताओं और बहनों को महतारी वंदन की राशि देने का मामला हो, 12 लाख किसानों को दो साल का रुका हुआ बोनस देने का मामला हो, इकतीस सौ रुपए प्रति क्विंटल धान की कीमत देने का मामला हो, एक मुश्त राशि देने का मामला हो, चाहे पीएससी घोटाले का सीबीआई जाँच का मामला हो, तेंदू पत्ता के बोनस का मामला हो, ये सारे बड़े वायदे हमने एक साल में पूरे किए हैं। जो।
एक अन्य सवाल के जवाब में श्री साव ने कहा कि कांग्रेस के राष्ट्रीय तथा राज्य स्तर के नेता अपनी पहचान बचाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं और जनता ने उन्हें पूरी तरह से नकार दिया है। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आरोप लगाए हैं कि बीते एक वर्षों से राज्य सरकार स्वास्थ्य विभाग की लंबित राशि का भुगतान नहीं कर रही, जिससे स्वास्थ्य सेवाएँ प्रभावित हो रही हैं। मीडिया से चर्चा करते हुए श्री बघेल ने कहा कि पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार खासतौर पर स्वास्थ्य विभाग की कोई भी देय राशि लंबित नहीं रखती थी, लेकिन वर्तमान सरकार इस ओर ध्यान नहीं दे रही है।
एक साल से भुगतान नहीं की है। और उसके कारण से सारे जो अस्पताल हैं उसके आर्थिक स्थिति बिगड़ चुकी है और इस इसका दुष्परिणाम, उसका खामियाजा आम जनता भुगत रही है। जबकि हमारे शासनकाल में कभी भी खासकर स्वास्थ्य विभाग के पेमेंट 24 घंटा से ज़्यादा नहीं रुकता था और जो भी आ, स्वास्थ्य विभाग से डिमांड आती थी तत्काल हम लोग रिलीज़ करते थे, लेकिन मई के बाद से कोई भुगतान नहीं हुआ है और इस कारण से चाहे वो छोटे हॉस्पिटल हो चाहे बड़े हॉस्पिटल हो, सब जगह आयुष्मान कार्ड में इलाज करना करीब करीब बंद कर दिए हैं और इसी कारण से आम जनता भुगत रही है।
श्री बघेल ने आरोप लगाया कि पूर्ववर्ती सरकार द्वारा संचालित स्वामी आत्मानंद स्कूल, धान खरीदी की बेहतर व्यवस्था और गांवों में सोलर सिस्टम से बिजली की आपूर्ति सहित जनहितैषी योजनाओं पर रोक लगा दी गई है। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
ये विशाल है ना, इसका सब प्रॉपर चलता है।
कल उसके बैंक अकाउंट में पंद्रह हजार रुपए का फ्रॉड हुआ है, पता है?
इसको तो कोई टेंशन ही नहीं होती है, देखना।
टेंशन क्यों? मेरी कोई गलती नहीं थी। फिर भी फ्रॉड होने पर मैंने तुरंत बैंक को इन्फॉर्म कर दिया। आरबीआई कहता है अगर आपके अकाउंट से किसी ने धोखे से पैसे निकाले हैं तो बैंक को जल्द से जल्द इन्फॉर्म कीजिए। तीन दिन के अंदर इन्फॉर्म किया तो कोई नुकसान नहीं होगा। जितना लेट करोगे उतना ज्यादा नुकसान। और सुन, सब चलता नहीं है, प्रॉपर चलाना पड़ता है। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। बंगाल की खाड़ी के दक्षिण पश्चिम हिस्से में हवा का दबाव कम होने की वजह से आए चक्रवात फेंजल के कारण तमिलनाडु और पुडुचेरी में भारी बारिश हो रही है। चक्रवात फेंजल का असर अब पुडुचेरी और तमिलनाडु के अलावा दूसरे राज्यों में भी देखने को मिल रहा है। इसका असर कर्नाटक पर भी पड़ा है और मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों तक राज्य के विभिन्न जिलों में भारी बारिश की आशंका जताई है। कर्नाटक के कुछ जिलों में बारिश का येलो अलर्ट भी घोषित किया गया है। उधर आंध्र प्रदेश में भी चक्रवात फेंजल का असर देखने को मिल रहा है। विशाखापट्टनम में समुद्र तट पर ऊँची लहरें उठ रही हैं और तेज हवाएँ चल रही हैं। मौसम विभाग ने दक्षिण आंध्र प्रदेश और केरल में मूसलाधार बारिश की आशंका जताई है। आईएमडी की ओर से रेड अलर्ट जारी होने के बाद केरल के वायनाड में सभी शैक्षणिक संस्थान आज बंद रहे। वहीं केरल के लिए जारी रेड अलर्ट के मद्देनजर राज्य के राजस्व मंत्री के राजन ने स्थिति की समीक्षा बैठक भी ली। इस चक्रवात का असर छत्तीसगढ़ के मौसम पर भी देखने को मिल रहा है। बीते दो दिनों से राजधानी रायपुर के अलावा अन्य कई क्षेत्रों में हल्की बारिश के साथ बदली छाई हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले तीन दिनों तक राज्य के मौसम में विशेष बदलाव के आसार नहीं हैं। चक्रवाती तूफान फेंजल के असर से राज्य में बारिश संभावना को देखते हुए खरीदी केंद्रों में खुले में पड़े धान को सुरक्षित रखने के लिए राज्य के विभिन्न जिलों में एहतियाती कदम उठाने के निर्देश अधिकारियों को दिए गए हैं। इसी कड़ी में दुर्ग कलेक्टर ऋचा प्रकाश चौधरी ने बताया कि किसानों की मेहनत से उपजे धान का एक एक दाना कीमती है और यह बारिश में बर्बाद ना हो, इस बात का विशेष ध्यान रखा जा रहा है। इस संबंध में खाद्य निरीक्षकों, राजस्व निरीक्षकों और पटवारियों को जरूरी निर्देश दिए गए हैं। उन्होंने बताया कि राइस मिलर्स से बात हो रही है और जल्द ही धान का उठाव शुरू हो जाएगा।
जो बंगाल की खाड़ी में चक्रवर्ती तूफान अभी आ रखा है फैज़ल, उसको लेकर के माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर फूड डिपार्टमेंट के द्वारा निर्देश जारी हुए हैं कि जो भी हमारे सभी धान खरीदी केंद्र हैं, 102 हमारे उपार्जन केंद्र हैं, उन पे सभी पे डनेज की पर्याप्त व्यवस्था हो, कैप कवर पर्याप्त रहें, ताकि जो भी धान का उपार्जन हुआ है, अभी लिफ्टिंग हमारी प्रारंभ होने वाली है, तो उसको बारिश की वजह से कोई नुकसान ना हो। किसानों ने बहुत मेहनत करके और बहुत ही अच्छी गुणवत्ता का धान अभी समितियों में आ रहा है, तो वो उसको कोई नुकसान ना हो। उसके निर्देश का पालन हमने सभी जगह पर कर लिया है। हमारी समितियों ने पहले से भी उनकी तैयारी थी, कैप कवर वगैरह लगा करके उसको सुरक्षित कर लिया है।
दुर्ग जिले में अब तक एक लाख तीन हजार मीट्रिक टन से अधिक की धान खरीदी हो चुकी है। जल, जंगल और जमीन के महत्व को समझाते हुए कोरिया जिले में महिलाओं की अगुवाई में नारी शक्ति से जल शक्ति अभियान की पहल की गई। कलेक्टर, जिला कलेक्टर चंदन त्रिपाठी की अगुवाई में महिला अधिकारियों और ग्रामीण महिलाओं ने सोनहत विकासखंड के ग्राम अंगवाही स्थित टेड़गा नाला में बोरी बांधन का काम किया। इस अभियान का उद्देश्य जल संरक्षण और पर्यावरण संतुलन के प्रति जन जागरूकता बढ़ाना था। इस मौके पर जिला कलेक्टर श्रीमती त्रिपाठी ने कहा कि नारी शक्ति इस अभियान के माध्यम से समाज को यह संदेश देना चाहती है कि जल संरक्षण हर व्यक्ति की जिम्मेदारी है और पानी का उचित इस्तेमाल करें।
नारी शक्ति से जल शक्ति अभियान के तहत आज श्रमदान करके एक बोरी बंधान का काम चालू किया गया है और इसे कंप्लीट किया गया है और इसमें सारे जिला लेवल के अधिकारी इन्वॉल्व थे। हम आ, सभी ग्रामीण को यह संदेश देना चाहते हैं कि भाई जल बहुत महत्वपूर्ण है और इसका संचय और संरक्षण करना आवश्यक है। ये शुरुआत है और इसके बाद भी हम दो तीन ऐसे स्टेप्स में जल संरक्षण का काम करेंगे। आज फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की मदद से एक जल संरक्षण का काम हुआ है और कम से कम नहीं भी तो आठ से नौ महीने तक यहाँ जल संरक्षित रहेगा, तो लोगों के उपयोग के लिए भी रहेगा और पशु पक्षी के उपयोग के लिए भी रहेगा।
कार्यक्रम में वन मंडलाधिकारी प्रभाकर खलखो ने जल संरक्षण के साथ साथ अधिक से अधिक पेड़ लगाने और पेड़ों की कटाई रोकने का आह्वान किया।
अभियान के तहत हम आज यहाँ बोरी बाँध की शुरुआत किए हैं और ये ग्रामों में बहुत अच्छा संदेश है कि नारियों के महिलाओं के सहयोग से हम जल का संचयन कैसे कर सकते हैं और जल, क्योंकि जल ही जीवन है, तो ये हम संदेश देना चाहते हैं कि जल बचाना और जल संग्रहण करना ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हमारी धरती को अगर बचाना है तो हमको जल को बचाना बहुत ज़रूरी है और अगर जल बढ़ेगा तो प्रकृति भी हमारी हरी भरी रहेगी।
गाँव में यह अभियान साथ ही हाथ बढ़ाना और पानी जिंदगानी है जैसे प्रेरक वाक्यों के साथ शुरू हुआ और अधिकारी तथा महिलाओं ने उत्साह के साथ श्रमदान किया। राजनांदगांव शहर के कैलाश नगर स्थित बिजली विभाग के हेड ऑफिस के यार्ड में कल रात अज्ञात कारणों से आग लग गई। इस आगजनी से यहां रखे ट्रांसफार्मर्स में विस्फोटक हुआ, जिससे आग और तेज हो गई। विस्फोटों की आवाज और आग की लपटें उठते देख लोगों ने पुलिस और बिजली विभाग के अधिकारियों को सूचित किया। इसके बाद दमकल वाहन मौके पर पहुंची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। आगजनी की सूचना पर कलेक्टर संजय अग्रवाल और पुलिस अधीक्षक मोहित गर्ग भी मौके पर पहुंचे। कलेक्टर श्री अग्रवाल ने बताया कि, कि आग किन कारणों से हुई है, इसकी जांच की जाएगी और इस तरह की घटना की पुनरावृत्ति न हो इस पर भी ध्यान दिया जाएगा।
यहाँ पे कैलाश नगर राजनांदगांव में सीएसईबी का जो ऑफिस है, इसमें यार्ड पे आग लगी है और अभी कंट्रोल में है। एक घंटा पहले आग लगी थी, क्योंकि यहाँ पे ट्रांसफार्मर भी है तो तत्काल यहाँ पे फायर ब्रिगेड जो है वो आ करके फायर ब्रिगेड और फायरमैन लोगों ने कंट्रोल किया है और अभी कंट्रोल पूरी तरह से कंट्रोल।
बताया जाता है कि बिजली विभाग के यार्ड में रखे ट्रांसफार्मर में आग लगने से इलाके में अफरा तफरी का माहौल नजर आया और लगभग एक घंटे के बाद इस आग पर काबू पाया जा सका। घटना में किसी तरह की जनहानि की खबर सामने नहीं आई। बीजापुर जिले में सुरक्षा बलों ने माओवादियों द्वारा लगाई गई चार आईईडी बरामद करने में सफलता पाई है। इन विस्फोटकों को समय रहते निष्क्रिय कर दिया गया, जिससे किसी तरह की जनहानि नहीं हुई। बीजापुर एसपी जितेंद्र यादव ने बताया कि माओवादियों ने पहली बार 10 किलो के आईईडी में जिंदा एचयू को प्लांट किया था, जो काफी शक्तिशाली था। बीजापुर डीआरजी और बीडीएस बीजापुर की संयुक्त टीम नक्सल विरोधी अभियान पर गोरना, मनकेली और ईशुलनार की तरफ निकली हुई थी। सर्चिंग के दौरान टीम ने पांच पांच किलो के तीन आईईडी बरामद किए। इसे माओवादियों ने कच्चे रास्ते पर लगा रखा था। तीन आईईडी को प्रेशर स्विच सिस्टम से लगाया गया था। वहीं से थोड़ी ही दूरी पर 10 किलो का एक और आईईडी भी लगाया गया था, लेकिन सुरक्षा बलों ने सूझबूझ और सतर्कता से चारों आईईडी को सुरक्षित तरीके से वहां निष्क्रिय कर दिया। और अब कुछ खबरें जिलों से। उप मुख्यमंत्री अरुण साव भिलाई में आयोजित साहू समाज के युवक युवती परिचय सम्मेलन और सम्मान समारोह में शामिल हुए। श्री साव ने युवक युवती परिचय सम्मेलन में शामिल होने वाले युवक युवतियों को शुभकामनाएं दी और उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। कार्यक्रम में पूर्व गृहमंत्री ताम्रध्वज साहू और साहू समाज के प्रदेश अध्यक्ष दीपक साहू सहित प्रदेश में शुरू हो रहे प्रधानमंत्री ई बस सर्विस सेवा के बारे में उन्होंने कहा कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी में वृद्धि हुई है और लोगों का पैसा बचे, साथ ही पर्यावरण की रक्षा हो, इस दृष्टि से भारत सरकार के द्वारा पूरे देश भर में काम किया जा रहा है। इसके तहत प्रदेश के चार शहरों का चयन इसके लिए किया गया है। इसको लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद देता हूं। रायगढ़ जिले के तमनार थाना क्षेत्र में जिंदल पावर प्लांट के सामने खड़ी डीजल टैंकर में अज्ञात कारणों से आग लग गई। आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की गाड़ियां बुलानी पड़ी। इस घटना के बाद सड़क की दोनों ओर कोयला गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई, जिससे आवागमन प्रभावित हुआ। सक्ती जिले के नंदेली भाटा में एक दिवसीय जिला स्तरीय महिला खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। इसमें विकासखंड स्तरीय प्रतियोगिता के विजेता प्रतिभागी शामिल हुए। इस प्रतियोगिता में खो खो, दौड़, रस्साकसी, तवा फेंक और हॉकी जैसे खेलों को शामिल किया गया। समापन अवसर पर विजेता प्रतिभागियों को पुरस्कार भी वितरित किया गया।
बेमेतरा के जिला कलेक्टर रणबीर शर्मा ने नगरीय निकाय और पंचायत चुनाव की तैयारियों को लेकर अधिकारियों की बैठक ली। बेमेतरा में आयोजित इस बैठक में जिला कलेक्टर ने अधिकारियों को 14 दिसंबर से पहले सभी निर्वाचन संबंधी प्रशिक्षण पूरा कराने के निर्देश दिए। बैठक में चुनाव की सभी तैयारियों की भी समीक्षा की गई। लोक सेवा प्रसारक दूरदर्शन ने ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कदम रखते हुए वेव्स की शुरुआत की है। ये डिजिटल मीडिया ओटीटी दर्शकों को संपूर्ण इंफोटेनमेंट का सिस्टम देता है। अगर आपको भी चाहिए फ्री में शानदार कंटेंट तो आज ही आप प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कीजिए। इस ओटीटी प्लेटफॉर्म पर DD NEWS CHHATTISGARH के प्रादेशिक समाचार का भी सीधा प्रसारण देख सकते हैं। तो आज ही क्यूआर कोड स्कैन करके डाउनलोड करें वेव्स ऐप। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।